नमस्कार प्यारे बच्चों, अर्थशास्त्र की कक्षा में आप सबका स्वागत है। पिछले अध्याय में आपने जाना कि आंकड़ों को संग्रहित तथा वर्गीकृत किस प्रकार किया जाता है। आंकड़ों के वर्गीकरण के पश्चात आंकड़ों की प्रस्तुतिकरण की आवश्यकता होती है। यहाँ पर आंकड़ों के प्रस्तुतिकरण से अभिप्राय है कि आंकड़ों को स्पष्ट तथा व्यवस्थित रूप से इस प्रकार प्रस्तुत करना जिससे सभी व्यक्ति उन आंकड़ों को सरलता से समझ सके और उनसे उचित परिणाम निकाल सके। आज की कक्षा में हम वर्गीकृत आंकड़ों के प्रस्तुतिकरण के विषय में जानेंगे। आइए इस पर विस्तार से चर्चा करते हैं। सामान्यतः आंकड़े तीन प्रकार से प्रस्तुत किए जा सकते हैं। पहला, पाठ विषयक या वर्णनात्मक प्रस्तुतिकरण। दूसरा, सारणीबद्ध प्रस्तुतिकरण तथा तीसरा, आरेखीय प्रस्तुतिकरण। आइए अब हम इनके विषय में विस्तार से चर्चा करते हैं। सबसे पहले आंकड़ों का पाठ विषयक प्रस्तुतिकरण। आंकड़ों के पाठ विषयक प्रस्तुतिकरण में आंकड़ों का विवरण पाठ के रूप में दिया जाता है। इस प्रकार के प्रस्तुतिकरण को वर्णनात्मक प्रस्तुतिकरण भी कहा जाता है। जब आंकड़ों का परिमाण बहुत अधिक ना हो तो प्रस्तुतिकरण का यह स्वरूप अधिक उपयोगी होता है। आंकड़ों के पाठ विषयक प्रस्तुतिकरण में एक महत्वपूर्ण कमी यह है कि आंकड़ों को समझने के लिए पूरा पाठ पढ़ना पड़ता है तथा आंकड़ों की तुलना करने के लिए तुलना योग्य बिंदुओं को पाठ से ढूंढना पड़ता है। परंतु इसके माध्यम से प्रस्तुतिकरण के खास बिंदुओं को मोटे अक्षरों या तिरछे अक्षरों के द्वारा प्रभावशाली ढंग से प्रस्तुत किया जा सकता है। इसमें शोधकर्ता या अनुसंधानकर्ता उन बातों को अधिक विस्तार पूर्वक प्रस्तुत कर सकता है जो शोध का उद्देश्य थी। पाठ विषयक प्रस्तुतिकरण का एक उदाहरण लेते हैं। आइए हम जनगणना का आंकड़ों का प्रस्तुतिकरण करते हैं। भारत की जनगणना 2001 की रिपोर्ट के अनुसार भारत की जनसंख्या बढ़कर 102 करोड़ हो गई, जिसमें तिरपन करोड़ पुरुषों के मुकाबले उनचास करोड़ महिलाएँ थीं। चौहत्तर करोड़ लोग अभी भी भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में और केवल 28 करोड़ लोग शहरों एवं कस्बों में रह रहे थे। पूरे देश में 40 करोड़ श्रमिकों के मुकाबले गैर श्रमिकों की संख्या बासठ करोड़ थी। शहरी जनसंख्या में गैर श्रमिकों की संख्या ग्रामीण जनसंख्या की अपेक्षा अधिक थी, जहां चौहत्तर करोड़ की ग्रामीण जनसंख्या में 31 करोड़ श्रमिक हैं। अब इस प्रस्तुतिकरण से आपको लग रहा होगा कि एक पाठ के अंदर बहुत सारी सूचनाएँ दे दी गई हैं, इससे कोई परिणाम निकालना कठिन होता है। फिर भी आइए जानें कि पाठ विषयक प्रस्तुतिकरण की उपयुक्तता कहाँ पर अधिक है। पाठ विषयक प्रस्तुतिकरण लघु आंकड़ों के लिए अधिक उपयुक्त होता है। जब आंकड़ों की पाठ्य सामग्री स्वयं ही कम होती है तथा इसमें केवल कुछ प्रेषणों को शामिल किया जाता है तो यह बहुत उपयुक्त रहता है। विस्तृत पाठ्य विवरण को पढ़ना कम रुचिकर होता है।
उस विस्तृत विवरण से कोई निष्कर्ष निकालना बहुत कठिन हो जाता है। आप सोचिए कि आपको कोई दस पृष्ठों में सभी विद्यार्थियों के अंकों का विवरण लिखकर दे दे और उसके आधार पर आपको परीक्षा परिणाम का विश्लेषण करना पड़े। यह कार्य आपके लिए अरुचिकर तथा कठिन होगा, जिसमें काफ़ी समय भी लगेगा। दूसरा है आंकड़ों का सारणीबद्ध प्रस्तुतिकरण। सारणीबद्ध प्रस्तुतिकरण में आंकड़ों को पंक्तियों तथा स्तंभों के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। पंक्तियाँ क्षैतिज के समानांतर होती हैं तथा स्तंभ ऊर्ध्वाधर के रूप में होते हैं। सारणीबद्ध प्रस्तुतिकरण से आशय संकलित आंकड़ों को स्तंभों एवं पंक्तियों में क्रमबद्ध प्रस्तुतिकरण है। आंकड़ों की क्षैतिज व्यवस्था को पंक्ति कहते हैं तथा ऊर्ध्वाधर व्यवस्था को स्तंभ कहते हैं। वर्गीकृत तथ्यों को सारणी का स्वरूप देने के लिए पंक्तियों तथा स्तंभों में दर्ज किया जाता है। आइए सारणीयन के उद्देश्यों को जानते हैं। सारणीयन के मुख्य उद्देश्य निम्नलिखित हैं। पहला, आंकड़ों को व्यवस्थित रूप में प्रस्तुत करना। प्रारंभ में संग्रह किए गए आंकड़े प्राय अखंडित एवं अव्यवस्थित होते हैं। इन्हें सारणीयन द्वारा संक्षिप्त एवं सरल रूप में प्रस्तुत किया जाता है। सारणीयन आंकड़ों को क्रमबद्ध तथा व्यवस्थित रूप में प्रस्तुत करने में सहायक होता है। लाखों करोड़ों उत्तरदाताओं से प्राप्त की गई सूचना को केवल एक सारणी द्वारा दर्शाया जा सकता है। भारत की जनगणना में एकत्र किए आंकड़ों को सारणी द्वारा संक्षिप्त तथा सरल रूप में प्रस्तुत किया जाता है। दूसरा, आंकड़ों की तुलना करने में सुविधा होती है। जब आंकड़े अपरिष्कृत रूप में होते हैं तो उनकी तुलना करना कठिन होता है। तुलना करना तभी संभव होता है जबकि आंकड़ों की संबंधित मदों को सरल एवं संक्षिप्त रूप में प्रस्तुत किया जाए। जटिल एवं व्यवस्थित आंकड़ों को सारणी द्वारा प्रस्तुत करने से उनके विभिन्न पहलुओं की तुलना करने का कार्य सरल हो जाता है। तीसरा, आंकड़ों में वांछित मूल्यों की पहचान करना। सारणीयन में आंकड़ों को स्तंभों और पंक्तियों द्वारा क्रमबद्ध रूप से प्रस्तुत किया जाता है। इससे वांछित मूल्यों को पहचानना सरल हो जाता है, जो अपरिष्कृत आंकड़ों में संभव नहीं होता। सारणी द्वारा प्रस्तुत आंकड़ों में आप अपना ध्यान सीधे उसी वर्ग पर लगा सकते हैं जिसकी सूचना आप चाहते हैं। आपको पूरी सारणी का अध्ययन करने की आवश्यकता नहीं है। जैसे भारत की जनगणना के आंकड़ों से आप किसी राज्य विशेष की जनसंख्या का पता लगा सकते हैं। चौथा उद्देश्य, सारणीयन आंकड़ों के विश्लेषण का आधार प्रदान करती है। सारणीयन द्वारा आंकड़ों को सुव्यवस्थित ढंग से सारणी द्वारा प्रस्तुत किया जाता है, जिससे आंकड़ों के विश्लेषण का कार्य सरल हो जाता है। पांचवा, आंकड़ों की प्रवृत्ति को जानना। सारणीयन की सहायता से सभी आंकड़ों को संक्षिप्त रूप में एक स्थान पर सारणी द्वारा प्रस्तुत किया जाए तो इससे उनकी प्रवृत्ति का पता चल जाता है। आंकड़ों में बढ़ने की प्रवृत्ति है या घटने की। आपको लग रहा होगा वर्गीकरण एवं सारणीयन एक दूसरे के समान है और एक दूसरे के पर्यायवाची है। दोनों के उद्देश्य एवं अर्थ एक जैसे प्रतीत होते हैं, किंतु इनमें बहुत अंतर है। वर्गीकरण में समानता एवं साम्यता के आधार पर विभिन्न वर्गों में बांटा जाता है, जबकि सारणीयन वर्गीकृत तथ्यों को स्तंभों और पंक्तियों में दर्ज करने की प्रक्रिया है। आंकड़ों को पहले वर्गीकृत किया जाता है, उसके बाद सारणी के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। अब जानते हैं कि एक अच्छी सारणी के क्या आवश्यक गुण हैं। एक अच्छी सारणी की क्या विशेषताएं होती हैं। सारणी तैयार करने के कुछ सामान्य मार्गदर्शक नियम हैं जो इस प्रकार है। पहला, एक अच्छी सारणी द्वारा आंकड़े स्पष्ट एवं सरल ढंग से प्रस्तुत किए जाने चाहिए। दूसरा, सारणी का एक संक्षिप्त शीर्षक होना चाहिए जो सारणी में दिए गए आंकड़ों के विषय में स्पष्ट कर सके। तीसरा, पंक्ति शीर्षक, उसकी प्रविष्टियों, स्तंभ शीर्षक आदि संक्षिप्त एवं स्पष्ट होने चाहिए। विषय के शीघ्र संदर्भ के लिए स्तंभों पर क्रम संख्या लिखी जानी चाहिए। शीर्ष टिप्पणी स्पष्ट एवं पूर्ण होनी चाहिए क्योंकि इससे आंकड़ों की इकाई का ज्ञान होता है। पांचवा, माप की इकाई यदि बड़ी हो तो इन्हें पूर्णांक बना देना चाहिए तथा पूर्णांक बनाने की विधि का संकेत दिया जाना चाहिए। छठा, योगों तथा उपयोगों की व्यवस्था सारणी में उपयुक्त स्थानों पर होनी चाहिए। सातवां, संदर्भ टिप्पणी स्पष्ट होनी चाहिए तथा स्रोत का सही नाम दिया होना चाहिए जिससे आवश्यकता पड़ने पर आंकड़ों की विश्वसनीयता की पुष्टि की जा सके। इससे सारणी में दिए गए आंकड़ों की विश्वसनीयता बढ़ जाती है। आठवां, सारणी ऐसी होनी चाहिए जिससे कि आवश्यकता पड़ने पर व्युत्पन्न आंकड़े जैसे अनुपात, प्रतिशत, औसत आदि का समावेश किया जा सके। नौवां, जहां तक संभव हो सांख्यिकी में संकेत अक्षरों का प्रयोग नहीं होना चाहिए। यदि संकेत अक्षरों का प्रयोग आवश्यक है तो उनकी पूर्ण व्याख्या टिप्पणी द्वारा की जानी चाहिए। दसवां, समान या जैसा ऊपर है जैसे संकेतों का प्रयोग सारणी में नहीं किया जाना चाहिए। हर वर्ग के अंदर उसके वास्तविक आंकड़े भरे जाने चाहिए। ग्यारहवां, स्तंभ तथा पंक्तियां जिनकी सामग्री की तुलना एक दूसरे से की जानी है यह गणना में एक साथ प्रयोग किया जाना है, पास-पास रखी जानी चाहिए। बारहवां, यदि कुछ वर्गों की ओर ध्यान आकर्षित करना हो या उनके सापेक्ष महत्व को दर्शाना आवश्यक हो तो इसके लिए मोटे अक्षर या टेढ़े अक्षरों का प्रयोग किया जाना चाहिए।
तेरहवां, सामान्यतः एक सारणी में चार या पाँच से अधिक विशेषताओं के आधार पर आंकड़ों को प्रस्तुत नहीं करना चाहिए, वरना वह सारणी बहुत जटिल बन जाती है। सांख्यिकी सारणी के मुख्य भाग क्या हैं, आइए इनको जानते हैं। आप चित्र को देखिए, इसमें सभी मुख्य भागों को दर्शाया गया है। आइए अब एक एक करके इनके सभी भागों के बारे में चर्चा करते हैं। सबसे पहला, सारणी संख्या। प्रत्येक सारणी की पहचान के लिए एक संख्या निर्धारित कर दी जाती है, जिससे उसे आवश्यकता पड़ने पर सरलता से पहचाना जा सके या ढूंढा जा सके। इससे एक से ही अधिक सारणियां होने पर सारणी संख्या सारणियों को एक दूसरे से अलग करती है और संदर्भ सुगम हो जाता है। और जब आपको किसी सारणी का उल्लेख करना हो तो केवल आप उस सारणी की संख्या दे दें, यही पर्याप्त होता है। सारणी संख्या सामान्यतः दशमलव रूप में लिखी जाती है, जिसमें दशमलव से पहले संख्या जो दी जाती है वो पाठ का संदर्भ बताती है तथा दशमलव के बाद की संख्या इस पाठ में सारणी के क्रम को बताती है, जिससे किसी भी सारणी को ढूंढना या उसका संदर्भ देना सरल हो जाता है। जैसे सारणी चार दशमलव तीन पाठ चार की तीसरी सारणी की संख्या सारणी है। दूसरा भाग है शीर्षक। सारणी का एक शीर्षक होना चाहिए और इसे सारणी के ऊपर लिखा जाना चाहिए। सारणी का शीर्षक सारणी की विषय वस्तु की व्याख्या करता है। शीर्षक संक्षिप्त, स्पष्ट एवं यथेष्ट होना चाहिए। शीर्षक में सारणी में दिखाए जाने वाली विषय सामग्री तथा उसकी उपयोगिता का ज्ञान हो जाना चाहिए। उदाहरण के लिए सारणी शीर्षक लिंग के आधार पर भारत की जनसंख्या का वितरण। इससे स्पष्ट है कि इस सारणी में भारत की जनसंख्या को लिंग के आधार पर वर्गीकृत करके दिखाया गया है। इसका तीसरा भाग है उपशीर्षक, या जिसे हम स्तंभ शीर्षक भी कहते हैं। सारणी के प्रत्येक स्तंभ के ऊपर की ओर नाम दिया जाता है, उसे उपशीर्षक या स्तंभ शीर्षक कहा जाता है। इससे सारणी के किसी खाने में प्रदर्शित आंकड़ों की प्रकृति का संकेत मिलता है। शीर्षक बड़े ही स्पष्ट रूप से अंकित होना चाहिए। प्रत्येक स्तंभ शीर्षक के उपशीर्षक भी हो सकते हैं। उपशीर्षक उस समय और अधिक महत्वपूर्ण हो जाते हैं जब एक सारणी में एक से अधिक चरों को प्रस्तुत किया जाता है। यदि किसी चर को उपभागों में विभाजित किया जाता है तो उनका शीर्षक भी स्पष्ट रूप से दिया जाना चाहिए। चौथा है अवशीर्ष या पंक्ति शीर्षक। पंक्तियों के नाम को अवशीर्ष या पंक्ति शीर्षक कहते हैं। यह संपूर्ण बाएँ स्तंभ को में दर्शाया जाता है और इस स्तंभ को अवशीर्ष स्तंभ भी कहा जाता है।
पंक्ति शीर्षक का बड़ा स्पष्ट उल्लेख होना चाहिए। इससे सारणी की हर पंक्ति में दी गई सामग्री की प्रकृति का स्पष्ट संकेत मिलता है। पांचवा, सारणी का मुख्य भाग वह होता है जिसमें वास्तविक आंकड़े दिए होते हैं। सारणी में किसी भी सांख्यिकी आंकड़े की स्थिति उसकी पंक्ति एवं स्तंभ के अनुसार सुनिश्चित होती है। सारणी का मुख्य भाग सारणी का सबसे महत्वपूर्ण भाग है। समस्त संख्यात्मक तथ्यों का प्रदर्शन इसी भाग में होता है। एक शोधकर्ता का सदैव प्रयास रहना चाहिए कि सारणी का मुख्य भाग बहुत बड़ा ना बनाया जाए। इसमें केवल संबंधित चरों के आंकड़े दिए जाने चाहिए, जिससे इसका अध्ययन सरल हो जाए तथा निष्कर्ष सरलता से निकाले जा सके। सारणी का छठा भाग है माप की इकाई। यदि पूरी सारणी में माप की इकाई समान रहे तो सारणी की संख्याओं के माप की इकाई को सदैव सारणी के शीर्ष में लिखा जाना चाहिए। शीर्ष से नीचे आमतौर पर दाहिने किनारे पर माप की इकाई लिखी जाती है। इससे उस इकाई का संकेत मिलता है जिसमें आंकड़े प्रस्तुत किए गए हैं। यदि सारणी की पंक्तियाँ या स्तंभों के लिए भिन्न माप इकाइयाँ हैं तो उन इकाइयों की चर्चा निश्चित रूप से उपशीर्षक या अवशीर्ष में एक साथ की जानी चाहिए। यदि संख्या बहुत बड़ी है तो इन्हें सरल बनाने के लिए इन्हें पूर्णांक बना देना चाहिए तथा पूर्णांक बनाने की विधि का संकेत दिया जाना चाहिए। उदाहरण के लिए, यदि किसी देश की जनसंख्या, सकल घरेलू उत्पाद या किसी कंपनी की बिक्री के आंकड़े वास्तविक संख्याओं में दिए जाते हैं तो सारणी अनावश्यक रूप से बड़ी हो जाती है तथा उन संख्याओं को पढ़ने और सांख्यिकी विश्लेषण करने में कठिनाई होती है। ऐसी स्थिति से बचने के लिए हम इन बड़ी संख्याओं को पूर्णांक संख्याओं में बदलकर छोटा कर देते हैं तथा इनकी इकाइयों को सारणी में उल्लेखित कर दिया जाता है। सातवां भाग, स्रोत या संदर्भ टिप्पणी। जब आंकड़े द्वितीय स्रोतों से प्राप्त किए जाते हैं तो ऐसी स्थिति में सारणी के नीचे आंकड़ों के स्रोतों की जानकारी देने के लिए एक टिप्पणी दी जाती है। ऐसी टिप्पणी को संदर्भ टिप्पणी कहा जाता है। इस टिप्पणी को बहुत ही स्पष्ट एवं सुनिश्चित होना चाहिए, क्योंकि यही आंकड़ों की विश्वसनीयता परीक्षण का आधार बन जाती है। सारणी का आठवां भाग, पाद टिप्पणी। सारणी की विषय सामग्री से संबंधित कोई भी व्याख्यात्मक सूचना जो कि सारणी के बिल्कुल नीचे दी गई हो, पाद टिप्पणी कहलाती है। पाद टिप्पणी के अंतर्गत सारणी के आंकड़ों की उन विशेषताओं के बारे में बताया जाता है जो आंकड़ों में दिखाई नहीं देती और न ही पहले कहीं उनकी व्याख्या की गई है। आइए अब जानते हैं कि सारणी के वर्गीकरण के कितने प्रकार हैं। जैसा कि अध्याय तीन आंकड़ों के संगठन के अंतर्गत हमने वर्गीकरण के प्रकार पढ़े थे, ठीक उसी प्रकार सारणियन के वर्गीकरण के चार प्रकार होते हैं। पहला गुणात्मक वर्गीकरण, दूसरा मात्रात्मक वर्गीकरण, तीसरा कालिक वर्गीकरण तथा चौथा स्थानिक वर्गीकरण। सबसे पहले गुणात्मक वर्गीकरण के बारे में जानते हैं। जब किसी सारणी के अंतर्गत वर्गीकरण गुणात्मक विशेषताओं के आधार पर किया जाता है, जैसे कि सामाजिक स्थिति, भौतिक स्थिति, धर्म, लिंग आदि, तो इसे गुणात्मक वर्गीकरण कहा जाता है। आप पिछले अध्याय में यह जान चुके हैं कि गुणों को उनकी अनुपस्थिति या उपस्थिति के रूप में गणना करके दर्शाया जाता है। उदाहरण के लिए सारणी चार दशमलव एक को देखिए। इसमें वर्गीकरण का आधार लिंग एवं स्थान है, जो स्वभाव से गुणात्मक है। दूसरा, मात्रात्मक वर्गीकरण। जब सारणी में आंकड़ों का वर्गीकरण मात्रात्मक विशेषताओं के आधार पर किया जाता है, तब उसे मात्रात्मक वर्गीकरण कहा जाता है। दूसरे शब्दों में इन विशिष्टताओं को मात्रात्मक रूप से मापा जा सकता है। उदाहरण के लिए आयु, कद, उत्पादन, आय आदि को मात्रात्मक रूप से मापा जा सकता है। इसलिए यह सभी मात्रात्मक विशेषताएं हैं। इन विशेषताओं के मान को दर्शाने के लिए सीमाएं निर्धारित करके वर्गों का गठन किया जाता है, जिन्हें वर्ग सीमाएं कहते हैं। वर्ग अंतराल का निर्धारण चरों की प्रकृति को देखते हुए समावेशी या अपवर्जी रूप से किया जाता है। आइए एक उदाहरण द्वारा मात्रात्मक वर्गीकरण वाली सारणी को समझें, जिसमें वर्गीकरण का आधार आयु वर्षों में है। तीसरी तरह का सारणी होती है कालिक वर्गीकरण। जब सारणी में आंकड़ों के वर्गीकरण का आधार समय होता है तथा आंकड़ों को समय के अनुसार वर्गीकृत किया जाता है, समय घंटों, दिनों, हफ्तों, महीनों, वर्षों इत्यादि में हो सकता है। उदाहरण के लिए सारणी चार दशमलव तीन को देखें। इस सारणी में वर्गीकरण का आधार एक वर्ष में बिक्री है तथा इसमें मान समय के आधार पर दर्शाए गए हैं। चौथा, स्थानिक वर्गीकरण। जब सारणी में आंकड़ों का वर्गीकरण स्थान के आधार पर किया जाता है तो उसे स्थानिक वर्गीकरण कहते हैं। यह स्थान कोई गांव, कस्बा, खंड, जिला, राज्य या देश आदि हो सकता है। उदाहरण के लिए सारणी चार दशमलव चार को देखिए। इसमें आंकड़ों को विभिन्न देशों के आधार पर वर्गीकृत करके सारणी द्वारा प्रस्तुत किया गया है। सारणीयन प्रस्तुति के लाभ। अभी तक हमने सारणीयन के अर्थ, सारणीयन के उद्देश्य, एक अच्छी सारणी के गुण तथा सारणी के मुख्य भागों की चर्चा की। आइए अब हम सारणीयन द्वारा आंकड़ों के प्रस्तुतिकरण के लाभों की चर्चा करते हैं। सबसे पहले सरल तथा संक्षिप्त प्रस्तुतिकरण। सारणी के द्वारा आंकड़ों का सरल एवं संक्षिप्त प्रस्तुतिकरण किया जाता है, जिससे उन्हें सरलता से समझा जा सके तथा कम से कम स्थान में उनसे अधिक से अधिक सूचनाएं प्राप्त हो सके। जैसे विद्यालय की गत पाँच वर्षों की परीक्षा परिणाम एक सारणी द्वारा तुलनात्मक रूप से दर्शाया जा सकता है, या भारत की राज्य अनुसार जनसंख्या एक सारणी द्वारा दर्शाई जा सकती है। दूसरा लाभ, सारणी द्वारा तुलना की सुविधा।
सारणी द्वारा आंकड़ों को विभिन्न वर्गों में प्रस्तुत किया जाता है। इससे सारणी में दिए गए चरों की तुलना करना तथा उन्हें के संबंध ज्ञात करना सरल हो जाता है। सारणी द्वारा आंकड़ों को विभिन्न वर्गों में प्रस्तुत किया जाता है। इससे सारणी में दिए गए चरों की तुलना करना तथा उनसे संबंध ज्ञात करना सरल हो जाता है। सारणी द्वारा विभिन्न चरों के मध्य या एक चर के विभिन्न घटकों के बीच तुलना सरलता से की जा सकती है। सारणी की सहायता से हम सूचकांक तथा सहसंबंध जैसी संख्याओं को ज्ञात कर सकते हैं जो दो चरों के बीच संबंध या तुलना को दर्शाती है। तीसरा, विश्लेषण में सरलता। जब आंकड़ों को सारणीयन द्वारा प्रस्तुत किया जाता है तो आंकड़ों का गणित या विश्लेषण करना सरल हो जाता है, जिससे माध्य, मध्यिका, परिक्षेपण, सहसंबंध आदि ज्ञात करना सरल हो जाता है। ग्यारहवीं कक्षा में आप ऐसी कई सांख्यिकीय विश्लेषणों के विषय में जानेंगे तथा उनकी गणना करना सीखेंगे। चौथा लाभ, सारणी मितव्ययी होती है। सारणी द्वारा आंकड़ों को कम से कम स्थान में प्रस्तुत किया जाता है, जिससे समय तथा साधनों दोनों की बचत होती है। इससे निष्कर्ष भी अल्प समय में कुशलता से निकाले जा सकते हैं। पांचवा लाभ, आंकड़ों का अधिक प्रभाव। सारणी द्वारा दर्शाए गए आंकड़ों को लंबे समय तक याद रखा जा सकता है, क्योंकि इसमें सभी विशेषताएं स्पष्ट रूप से नजर आती हैं तथा तुलनात्मक रूप से याद की जा सकती है। आज की कक्षा को हम यहीं समाप्त करते हैं। आज हमने पाठ विषयक या वर्णनात्मक प्रस्तुतिकरण, सारणीबद्ध प्रस्तुतिकरण, सारणीयन के मुख्य उद्देश्य, एक अच्छी सांख्यिकी सारणी के आवश्यक गुण, सांख्यिकीय सारणी के मुख्य भागों पर विस्तार से चर्चा करी। साथ ही हमने सारणीयन के वर्गीकरण के चार प्रकार, गुणात्मक वर्गीकरण, मात्रात्मक वर्गीकरण, कालिक वर्गीकरण, स्थानिक वर्गीकरण पर चर्चा करी। अगली कक्षा में हम इसी विषय को आगे बढ़ाते हुए आरेखीय प्रस्तुतिकरण पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।